नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the GK academy your digital edify YouTube channel में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अर्थव्यवस्था के लिए हम लेक्चर्स कर रहे थे जो कि आरएस और एसआई के सिलेबस में है। जो टॉपिक्स वहां पे दिए हुए हैं उसकी ही मैं चर्चा करूंगा। तो उसी कड़ी में ये मेरा नेक्स्ट लेक्चर है। लास्ट में मैंने लास्ट लेक्चर में मैंने बात करी थी राष्ट्रीय आय के बारे में। अब बात करते हैं बैंकिंग क्षेत्र। देखिए, बैंकिंग का भी एक पूरा अपना पूरा अलग से एक टॉपिक है। इसमें बैंकों के प्रकार क्या हैं, ठीक है, भारत में किस प्रकार के बैंक पाए जाते हैं, राष्ट्रीयकृत बैंक क्या है, अनुसूचित बैंक क्या है, वाणिज्यिक क्या है और Cooperative Banks या सहकारी बैंक क्या है, ठीक है। और साथ ही साथ इसके बाद बात करेंगे भारत के सबसे बड़े बैंक आरबीआई के बारे में। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आरएस और एसआई के लिए खासकर अर्थव्यवस्था का जितना भी सिलेबस है वो मैं point by point, topic wise topic wise मैं इसमें पूरा अपलोड करूंगा, आपके लिए वैल्यूबल होगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करें बैंकिंग का अर्थ क्या है। देखिए, बैंकिंग का सामान्य अर्थ है लेन देन, ठीक है भाई। बैंक के अंदर और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे बैंक के अंदर जो है आप एफ डी आर डी करा सकते हैं, करंट अकाउंट खुलवा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। बट वास्तव में बैंक का सामान्य अर्थ क्या है कि आप अपनी जमा, अपने पैसे वहाँ बैंक को जमा कराएं, वो उसकी सुरक्षा करेगा, बदले में आपसे कुछ शुल्क वसूलेगा। और जब भी आपके पास, जब आपको पैसे की ज़रूरत है, आप बैंक जाइए और बैंक से अपना पैसा निकाल लीजिए। देखिए, प्राचीन काल में भारत की बात करें खास करके तो हमारे यहाँ पर भी बैंकिंग प्रचलित थी, परंतु आज जैसी बैंकिंग में हम समझते हैं वैसा कुछ नहीं था। जनरली जो गांव के साहूकार या महाजन लोग जो हैं वो लेन देन का काम किया करते थे, ब्याज बट्टे का काम करते थे, ब्याज पे पैसे देते थे लोगों को। उनके लिए प्राचीन काल में यही Banking System था। आधुनिक बैंकिंग की शुरुआत बारहवीं शताब्दी में ग्यारह सौ इकहत्तर में सबसे पहले हुई। ग्यारह सौ इकहत्तर में एक बैंक स्थापित हुआ, बैंक ऑफ वेनिस। वैसे देखिए, जो आज की बैंकिंग हम समझते हैं, आज मॉडर्न बैंकिंग जिसको आप कहते हैं, इसके ट्रेसेस जो हैं हमें रोमन सभ्यता में मिलते हैं। रोमन सभ्यता जो है वो एक बड़ी प्राचीन सभ्यता थी। वहाँ पर इस प्रकार के आधुनिक बैंक जैसे हम चलते हैं आज की तारीख में, वैसे बैंकों की तरह ही कुछ ना कुछ प्रणालियाँ प्रचलित थी, ऐसा लिटरेचर में मिलता है। परंतु फिर भी ये रोमन्स जो थे, ये ईसा के बाद तीसरी चौथी शताब्दी आते आते ये इनकी सभ्यता जो है वो नष्ट हो चुकी थी। तो ये बैंकिंग का सिस्टम भी जो था इनके साथ ही चला गया। तो आधुनिक बैंकिंग जो है वो वापस से शुरू हुई ग्यारह सौ इकहत्तर में बैंक ऑफ वेनिस के साथ। इसके बाद कई सारे बैंक स्थापित हुए, जैसे चौदह सौ एक में बैंक ऑफ इटली स्थापित हुआ, बैंक ऑफ स्विट्जरलैंड स्थापित हुआ, और हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बैंक ऑफ इंग्लैंड। ये बैंक ऑफ इंग्लैंड जो है ये स्थापित होता है सोलह सौ चौरानवे में, ठीक है। अठारहवीं शताब्दी के अंत तक बैंकिंग का कार्य मिश्रित पूंजीवादी कंपनियों के हाथ में चला गया। देखो, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये बेसिकली ये वो दौर है जब बैंकों की स्थापना होती है, जब मध्यकाल के अंदर यूरोप के कई देश जो हैं वो उपनिवेश प्राप्त करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। उनके देशों में औद्योगिकीकरण हो चुका था, खास करके इंग्लैंड की बात अगर हम करें। अब इंग्लैंड जो है, जब वो वहाँ के जो बड़े-बड़े पूंजीपति, उद्योगपति, व्यापारी दूसरे देशों में व्यापार करने के लिए गए तो कई बार जो है उन्हें क्रेडिट की ज़रूरत पड़ती थी, यानी कि आप ऐसा समझ लीजिए उधार की ज़रूरत पड़ती थी, है ना। तो अब इस उधार को एक पर्टिकुलर, एक प्रॉपर चैनल के जरिए लाने के लिए गारंटी हो, वापस पैसा ब्याज के साथ चुकाया जा सके, उसके पीछे कोई और एसेट्स गिरवी रखे जा सके, इसके लिए एक प्रॉपर सिस्टम की ज़रूरत थी। और उन्होंने ही जहाँ जहाँ पर भी वो गए वो बैंकिंग अपने साथ में लेके गए और इसी तरह से बैंकिंग जो है भारत में भी पहुंची। भारत में जो ये आधुनिक बैंकिंग आई है ये ऑब्वियस सी बात है ईस्ट इंडिया कंपनी की देन है, क्योंकि भारत में ब्रिटिशर्स का आना ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ ही हुआ था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने आपको, अगर आप हिस्ट्री के लेक्चर देख रहे हैं तो आप देखा होगा सोलह के अंदर बक्सर का युद्ध जीतने के बाद उनको बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हो गई। ऑलमोस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा से जो है अब ब्रिटिशर्स का शासन चल रहा था। तो इसी दौर में इन्होंने 1770 में भारत में भी एक बैंक स्थापित किया, इसे नाम दिया बैंक ऑफ हिंदुस्तान। तो भारत में आधुनिक बैंकिंग पर स्थापित पहला बैंक कौन सा हुआ? बैंक ऑफ हिंदुस्तान। हालांकि ये बैंक असफल रहा। सत्रह सौ तिहत्तर में आपको पता ही है कि रेगुलेटिंग एक्ट लाया गया। रेगुलेटिंग एक्ट के तहत क्या किया गया, पूरी ईस्ट इंडिया कंपनी को कसा गया, उसके अंदर जो भ्रष्टाचार था, भ्रष्टाचारी जो थे उन लोगों को हटाया गया। रॉबर्ट जो क्लाइव था उसको वापस बुला लिया गया और एक ईमानदार व्यक्ति वॉरेन हेस्टिंग्स को भेजा गया। तो बेसिकली जब रेगुलेटिंग एक्ट आता है तो उसके बाद बैंकिंग में भी कई सारे सुधार होते हैं। तो ये रेगुलेटिंग एक्ट से पहले स्थापित हुआ था, है ना, इस वजह से धीरे धीरे इस बैंक की जो प्रासंगिकता थी वो खत्म होती गई। धीरे धीरे क्या हुआ कि अंग्रेज़ों का शासन भी भारत में बढ़ने लगा। तो अंग्रेज़ों ने निजी अंशधारियों के सहयोग से, बेसिकली ईस्ट इंडिया कंपनी कैसी थी, एक व्यापारिक कंपनी थी जिसमें कई लोगों की शेयरिंग थी, है ना। उन्होंने देखा कि यार ये बैंकिंग वाला सिस्टम जो है या बैंकिंग जो है ये तो पैसा कमाने का बहुत अच्छा स्रोत है, तो उन्होंने इन बैंकों में भी निवेश करना शुरू किया। इसलिए कई सारे जो प्राइवेट व्यापारी थे, निजी उद्योगपति थे, उन्होंने अपना पैसा इन बैंकों को स्थापित करने में लगाया और इन्हीं के सहयोग से भारत में तीन बड़े बैंक खोले गए जिन्हें हम प्रेसिडेंसी बैंक कहते हैं। अंग्रेजों ने क्या किया था कि अपना जो पूरा के पूरा जो शासन था उसे तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया था। ऊपर उन्होंने बंगाल प्रेसिडेंसी बनाई थी, वेस्ट के अंदर उन्होंने बॉम्बे प्रेसिडेंसी बनाई थी और दक्षिण के अंदर उन्होंने मद्रास प्रेसिडेंसी बनाई थी। तो हर प्रेसिडेंसी का उन्होंने एक एक बड़ा बैंक भी स्थापित किया। जैसे सबसे पहले जो प्रेसिडेंसी बैंक स्थापित हुआ वो था 1806 में बैंक ऑफ बंगाल, उसके बाद 1840 में बैंक ऑफ बॉम्बे और देन 1843 में बैंक ऑफ मद्रास। अब देखिए इन तीनों बैंकों को 1921 के अंदर मर्ज कर दिया गया और एक नया बैंक बनाया गया जिसे हम कहते हैं इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और फाइनली भारत की आज़ादी के बाद यही इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है उसे 1 जुलाई 1955 को नेशनलाइज कर दिया गया, राष्ट्रीयकृत कर दिया गया, मतलब उसे राष्ट्र को समर्पित कर दिया गया और अब इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को नाम दे दिया गया भारतीय स्टेट बैंक। वर्तमान में भारतीय स्टेट बैंक भारत का सबसे बड़ा बैंक है। तो देखो देखो दोस्तों, ये यहाँ से आता है स्टेट बैंक। पहले बने तीन प्रेसिडेंसी बैंक, तीन प्रेसिडेंसी बैंकों को मिला के बना इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया और फिर 1 जुलाई 1955 को अस्तित्व में कौन आया? भारतीय स्टेट बैंक अस्तित्व में आया। देखिए, जब भारतीय स्टेट बैंक अस्तित्व में आया 1 जुलाई 1955 को, तो और भी कई सारे बैंक थे जो हर रियासतों में काम कर रहे थे, उनको भी मर्ज किया गया इसमें एसबीआई में, है ना, और इन्हें एसबीआई के एसोसिएट्स कहा गया या सहयोगी कहा गया। तो देखिए, एसबीआई के ये निम्न सहयोगी बैंक थे जिन्हें 1 जुलाई 1955 को नेशनलाइज किया गया। ये थे State Bank of Mysore, State Bank of Patiala, State Bank of Travancore, State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Hyderabad, Saurashtra और इंदौर। तो ये वाले बैंक थे जो 1 जुलाई 1955 को एसबीआई के अलावा एसबीआई के सहयोगी बनाए गए थे। दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर भारत के अंदर जो अर्थव्यवस्था का ढांचा था उसमें बहुत बड़ा परिवर्तन आया। खास करके आप देखिए, हमने उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति अपनाई। इसी समय जो है हमने समिति का एक समिति गठित की गई थी जिसे कहा गया नर, उसके अध्यक्ष थे नरसिम्हन, उसी के आधार पर उसे कहा गया नरसिम्हन समिति। तो ये नरसिम्हन समिति की सिफारिश थी कि आप बैंकों को मर्ज कीजिए, आपने बहुत सारे बैंक अलग-अलग बना रखे हैं, इतने बैंकों की ज़रूरत नहीं है, आप बैंकों को मर्ज कीजिए। तो धीरे-धीरे क्या है कि नरसिम्हन समिति की सिफारिशों पर एक्ट करते हुए भारत सरकार ने बैंकों को मर्ज करने का काम शुरू किया। सबसे पहले देखिए, जो बैंकों का मर्ज शुरू हुआ वो हुआ स्टेट बैंक ऑफ सौराष्ट्र से। स्टेट बैंक ऑफ सौराष्ट्र को 2008 में एसबीआई में विलय कर दिया गया। इसके बाद 2010 में स्टेट बैंक ऑफ इंदौर को एसबीआई में विलय कर दिया गया। ये नरेंद्र मोदी सरकार जब 2014 में आई तो उन्होंने बैंकों को मर्ज करने का जो काम है उसमें तेजी लाई, उसको तेज किया। और ये जो बाकी बचे हुए बैंक थे मैसूर, पटियाला, त्रावणकोर, बीकानेर, जयपुर और हैदराबाद, इन सबको 1 अप्रैल 2017 को एसबीआई में विलय कर दिया। तो राइट नाउ आज की तारीख में ये बीकानेर, मैसूर, पटियाला, त्रावणकोर ये बैंक एग्जिस्ट नहीं करते हैं। हमारे पास अब सिर्फ और सिर्फ कौन है? एसबीआई है। तो दोस्तों ये कहानी हुई किसकी? भारत के सबसे बड़े bank State Bank of India के निर्माण की, किस प्रकार से वो आज जो स्थिति है वहां तक पहुंचता है। पर देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अलावा भी हमारे पास कई सारे बैंक हैं, बात करते हैं थोड़ी उनकी। देखिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि अनुसूचित और गैर अनुसूचित बैंक कौन है। देखिए 1935 के अंदर एक भारत शासन अधिनियम लाया गया था और हमारा आज का जो संविधान है, वर्तमान संविधान जो है, आप समझिए कि भारत शासन अधिनियम 1935 की ऑलमोस्ट कॉपी है। ऑलमोस्ट 70 से 80 प्रतिशत जो प्रावधान हैं वो भारत शासन अधिनियम से ही लिए गए हैं। इसी भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत जो है आरबीआई अधिनियम 1934 स्थापित था, जिसके जिसके बाद 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई, है ना। तो ये पहले से ही जो है अधिनियम भारत की आज़ादी से पहले ही एग्जिस्ट करता था, इसीलिए इस अधिनियम को क्या कहा गया है, आरबीआई अधिनियम 1934। उसकी द्वितीय अनुसूची के अंतर्गत जो बैंक आते हैं, बेसिकली इस द्वितीय अनुसूची में ये लिखा हुआ है कि ऐसे बैंक जो आरबीआई की गाइडलाइन, उनके नियम कानून और मानने के लिए बाध्य होंगे तथा जिनको फाइनेंस आरबीआई करेगा, उन्हें हम अनुसूचित बैंक कहेंगे। तो आप बात समझ सकते हैं कि ऐसे भारत के बैंक जो कि आरबीआई के नियम मानने के लिए बाध्य हैं, जो आरबीआई अधिनियम 1934 के अंतर्गत काम करते हैं, वो सारे बैंक कौन से कहलाते हैं, अनुसूचित बैंक कहलाते हैं। और वो बैंक जो इस अधिनियम के अंतर्गत नहीं आते हैं वो कैसे बैंक कहलाते हैं, गैर अनुसूचित। इंग्लिश में अपन इसको कहते हैं शेड्यूल्ड बैंक और नॉन शेड्यूल्ड बैंक। अब आगे आएगा कई बार, जैसे जितने भी वाणिज्यिक बैंक है वो सभी शेड्यूल्ड हैं, वो सभी अनुसूचित हैं, आगे मैं बता दूंगा। पर आप अनुसूचित और गैर अनुसूचित का मतलब यही समझ ले, ऐसे बैंक जो आरबीआई अधिनियम 1934 की अंतर्गत आते हैं वो अनुसूचित हैं और जो उसके अंतर्गत नहीं आते हैं वो गैर अनुसूचित है। जो भी बैंक अनुसूचित होगा उसे आरबीआई की गाइडलाइन मानना अनिवार्य होगा, आरबीआई के द्वारा बनाए गए नियम और विनियम मानने के लिए बाध्य होना पड़ेगा। और संकट काल में यही इन बैंकों को संकट काल के अंदर जो फाइनेंस करेगा, जो उनकी सहायता करेगा, वो आरबीआई करेगा। फिर देखिए, एक ये थोड़ा ध्यान रखना, ये पूछने लायक बात है, इसका आगे कभी आप आरएस मेंस का एग्जाम लिखोगे तब बहुत काम आएगा ये। स्वतंत्र भारत में पहला बैंकिंग अधिनियम मार्च उन्नीस सौ उनचास में लाया गया। स्वतंत्र भारत में पहला बैंकिंग अधिनियम, मतलब बैंकों को रेगुलेट करने के लिए जो अधिनियम लाया गया वो पहली बार लाया गया मार्च उन्नीस सौ उनचास में। इसी अधिनियम के अंदर आरबीआई को भारत का केंद्रीय बैंक घोषित किया गया, है ना। ये जो आरबीआई अधिनियम 1934 है ना, इसी में जो है, इससे पहले क्या आरबीआई नाम नहीं था, इसका नाम था CBI, central bank of India. तो फिर ये बैंकिंग अधिनियम ला के एक तो ये सीबीआई का नाम करा गया आरबीआई, और आरबीआई उसके बाद ये भी बोला गया कि अब से जो भी नया बैंक होगा जो आरबीआई एक्ट 1934 को फॉलो करेगा वो एक शेड्यूल बैंक होगा और उसका रेगुलेशन कौन करेगा, आरबीआई करेगा।
फिर देखिए बात करें भारत के अंदर अन्य बैंक किस प्रकार से स्थापित हुए। देखिए प्रेसिडेंसी बैंक अभी मैंने आपको बता दिया 1806, 1840 और 1843, है ना। 1806 में बैंक ऑफ बंगाल, 1840 में बैंक ऑफ बॉम्बे और 1843 में बैंक ऑफ मद्रास। इसके बाद देखिए आपने अगर थोड़ा हिस्ट्री आप ध्यान दें तो 1858 के अंदर जो है भारत के अंदर एक नया अधिनियम लाया जाता है। ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन भारत से पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाता है। क्वीन विक्टोरिया शासन अपने हाथ में ले लेती है। भारत के अंदर एक भारत सचिव की नियुक्ति की जाती है, भारत मंत्री भी आप कह सकते हैं उसे, जो भारत में होने वाले क्रियाकलापों की जानकारी ब्रिटिश की संसद को देता था। अब भारत के लिए जो कानून बनाए जाएंगे उन्हें डायरेक्ट ब्रिटिश संसद बना के भेजेगी और भारत औपचारिक रूप से ब्रिटेन का एक उपनिवेश घोषित कर दिया जाता है। ये बात कब की है? अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम की, जस्ट आफ्टर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। इसके बाद क्या हुआ कि भारत के अंदर निजी व्यापारियों को या निजी उद्योगपतियों को और ज़्यादा मुनाफा कमाने देने के लिए एक बैंकिंग अधिनियम लाया गया। इसे आप कह सकते हैं 1808 में ब्रिटिश भारत सरकार द्वारा एक संयुक्त पूंजी अधिनियम लाया गया। ये बैंकिंग अधिनियम ही था जिसके अंतर्गत सीमित देयता, यानी कि आप एक निश्चित अमाउंट पे कर दीजिए, उसके बाद आप भारत के अंदर प्राइवेट बैंक खोल सकते हैं, है ना। तो भारत के अंदर अगर कोई निजी व्यापारी अपना बैंक खोलना चाहता है तो वो खोल सकता था, बदले में उसको एक निश्चित राशि जो है वो सरकार को जमा करानी पड़ेगी। तो भारत में जो पहली बार इस अधिनियम के द्वारा जो विदेशी बैंक स्थापित हुआ वो था 1865 में स्थापित इलाहाबाद बैंक। ये वर्तमान में भी कार्यरत है दोस्तों। ये बैंक जो है उस समय डच व्यापारियों द्वारा स्थापित किया गया था। तो देखिए भारत में स्थापित जो पहला निजी बैंक है उसका answer no doubt Allahabad bank है, कोई दिक्कत नहीं है। परंतु इससे भारतीय बैंक नहीं कह सकते आप, क्योंकि इसकी स्थापना में भारतीयों का योगदान नहीं था। फिर देखिए अगला पॉइंट, भारतीयों द्वारा स्थापित पहला बैंक था 1881 में स्थापित अवध Commercial Banks, है ना। इसके अंदर भारतीयों का पैसा लगा हुआ था, पर यह बैंक जो है उन्नीस सौ सत्तावन में बंद हो गया। अब इस अवध कमर्शियल के साथ भी एक दिक्कत थी कि इसमें मिश्रित पैसा था, इसमें भारतीयों का भी पैसा लगा हुआ था और अवध के नवाब और उसके रिश्तेदारों का भी पैसा लगा हुआ था, तो पूर्ण रूप से भारतीय नहीं था। पूर्ण रूप से जो भारतीय बैंक था, भारतीयों का बैंक भारतीयों के लिए, ये था अठारह सौ पंचानवे में स्थापित पंजाब नेशनल बैंक। लाला लाजपत राय का आपने नाम सुना होगा, ये इनके नेतृत्व में स्थापित किया गया था। तो भारतीयों द्वारा भारतीयों के लिए स्थापित सबसे पुराना बैंक कौन सा हो जाएगा? पंजाब नेशनल बैंक। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में हो गया, आ गया होगा। भारत में स्थापित पहला निजी बैंक, इसमें कोई नहीं बोला कि भारतीय थे एक नहीं थे, तो पहला निजी बैंक हो गया आपका कौन सा? इलाहाबाद बैंक। उसके बाद उन्होंने बोला भारतीयों द्वारा स्थापित पहला बैंक, तो आप बोलेंगे अवध Commercial Banks. और आपसे बोला जाए पूर्ण रूप से स्थापित पहला भारतीय बैंक, तो आप बोलेंगे पंजाब नेशनल बैंक। फिर देखिए इसके अलावा और भी कई सारे बैंक स्थापित हुए, खास करके जब 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ उसके बाद तो भारतीयों के अंदर वो स्वदेशी आंदोलन की एक लहर चल गई और उस के कारण भारत में कई सारे बैंक स्थापित हुए। जैसे आप देखिए 1901 में सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, 1906 में बैंक ऑफ इंडिया, 13 में बैंक ऑफ मैसूर, 8 में बैंक ऑफ बड़ौदा, ये सभी बैंक जो है इस समय स्थापित हुए थे। फिर देखिए आज़ादी के बाद, इसके बाद और भी कई सारे बैंक स्थापित हुए और ये सब अपने इंडिविजुअल काम कर रहे थे। आज़ादी के बाद क्या हुआ, इंदिरा गांधी सरकार में आती है। इंदिरा गांधी का जब पहला कार्यकाल था 1969 से लेके 74 तक, उस समय इंदिरा गांधी ने 14 ऐसे बड़े बैंक जिनकी जमाएं, मतलब जिनके पास डिपॉजिट 50 करोड़ से ज़्यादा था, उनका राष्ट्रीयकरण कर दिया। देखो राष्ट्रीयकरण का मतलब है कि अब उसे निजी हाथों से लेके सरकार की संपत्ति घोषित कर दिया जाए, इसका मतलब होता है राष्ट्रीयकरण। इसका मतलब होता है नेशनलाइजेशन, यानी कि पहले इस बैंक की कंट्रोलिंग, इस बैंक का नियंत्रण किसी और के हाथों में था, जनरली निजी हाथों में था, और अब उसका नियंत्रण सरकार ने अपने हाथ में ले लिया है। ठीक है, इसी को बोलते हैं राष्ट्रीयकरण। तो इंदिरा गांधी ने 1969 में 14 बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया। इसके बाद इंदिरा गांधी का जब दूसरा कार्यकाल आया 1979 में, तो उन्होंने 6 और बैंक जिनकी जमाएं 200 करोड़ से ज़्यादा थी उनका भी राष्ट्रीयकरण कर दिया। तो उन्नीस सौ उनसत्तर के अंदर तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया और 1980 के अंदर इंदिरा गांधी ने कितने, 6 और बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया। तो कितने टोटल हो गए ये, 14 और 6 20, है ना। फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ तिरानवे में एक बैंक था, इन 14 और 6 20 में से ही एक बैंक था, राष्ट्रीयकृत बैंक, जिसका नाम था न्यू बैंक ऑफ इंडिया। भारत में एक बड़ा घोटाला हुआ था शेयर मार्केट का, हर्षद मेहता घोटाला। इसने क्या किया था कि बैंकों से फर्जी स्लिप के आधार पे लोन उठा लिए थे और एक बैंक का लोन चुकाने के लिए दूसरे बैंक से लोन उठा लिया था। वास्तव में इसने अपनी तरफ से कोई इन्वेस्टमेंट कभी किया ही नहीं। ये घोटाला जब, जब खुला तब ये 4000 करोड़ का घोटाला था, इस समय भारत का सबसे बड़ा घोटाला था। तो उस घोटाले में सबसे प्राइम एक्यूज यानी सबसे ज़्यादा लिप्तता जो पाई गई वो न्यू बैंक ऑफ इंडिया की पाई गई। ऐसी स्थिति में भारत सरकार ने इस न्यू बैंक ऑफ इंडिया को समाप्त कर दिया और जितने भी खाते थे उसके वो सारे पीएनबी के अंदर निवेश कर दिए, आ, मतलब इन ट्रांसफ़र कर दिए। फिर ये देखिए एक पॉइंट है, इसी ये यहीं पर इसी दौर के अंदर ये नरसिम्हन समिति की सिफारिश सिफारिशें आती हैं जो मैंने यहीं पे लिख दिया है। ये ध्यान रखिएगा आप कि भारत में अब तक बैंकिंग सुधार के लिए स्थापित सबसे बड़ी समिति कौन सी थी, नरसिम्हन समिति थी, और इसको उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था और इसी समिति ने बैंकों के विलय की सिफारिश करी थी। ये तो आपको याद रह जाएगा। तो दोस्तों ये था भारत के अंदर इस प्रकार से बड़े-बड़े बैंक स्थापित हुए।
फिर देखो अभी रिसेंटली करंट अफेयर से चर्चा में था, तो ये एक टेबल है, आप इसको याद कर लो, ये कई बार पूछ सकते हैं आराम से। भारत में ये बैंकों का जो विलय हुआ, देखो सबसे पहले तो ये स्टेट बैंक वाला मामला, ये तो मेरे ख्याल से आपने याद कर ही लिया होगा, है ना। ये 1 अप्रैल 2017 से जो है बाकी के जो स्टेट बैंक थे वो सारे किसके अंदर मर्ज हो गए, एसबीआई के अंदर मर्ज हो गए। फिर देखो 1 अप्रैल 2019 से प्रभावी एक और हुआ, विजया बैंक और देना बैंक का जो विलय था वो कर दिया गया बैंक ऑफ बड़ौदा में, ठीक है। और इसके बाद 1 अप्रैल 2020 से ये एक नया विलय जो है ये प्रभाव में आ चुका है। इसके अंदर भी आप ध्यान रखिएगा, जैसे पंजाब नेशनल बैंक जो है उसके अंदर Oriental Bank of Bank of Commerce और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का मर्ज हुआ। सिंडिकेट बैंक को जो है वो कैनरा बैंक के अंदर मर्ज कर दिया गया। आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में मर्ज कर दिया गया और इलाहाबाद बैंक के को जो है इंडियन बैंक के अंदर मर्ज कर दिया गया, ठीक है। ये कब से प्रभावी है? ये 1 अप्रैल 2020 से प्रभावित है। तो अब देखो अपने पास जो है वर्तमान में जो बैंक बचते हैं ना विलय के बाद, तो अपने पास भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के, देखो सार्वजनिक क्षेत्र का मतलब है जिसमें भारत सरकार का भी पैसा लगा हुआ है और जिसके अंदर जनता भी निवेश कर सकती है, पब्लिक सेक्टर के बैंक होते हैं। इनके अंदर जनरली क्या होता है, इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी जो होती है ना वो सरकार के पास होती है। तो ऐसे बैंक जिनमें सरकार की हिस्सेदारी है उसको अपन क्या बोलेंगे, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक। तो अब अपने पास सार्वजनिक क्षेत्र के कितने बैंक हैं, बारह बैंक हैं, ठीक है, याद रह जाएगा। अब इसमें से देखो एक चीज याद रख लेना, इसमें से ये वाले बैंक जो हैं, स्टेट बैंक को छोड़ दो तो ये वाले बैंक जो हैं ये कौन से हैं, ये हैं राष्ट्रीयकृत बैंक। ये कौन से बैंक है, राष्ट्रीयकृत बैंक, क्योंकि इसको अपन ने क्या किया है, इसको अपन ने निजी हाथों से लेके वो 14 और 6 जो किए थे ना 1969 में 14 और 6 फिर 1980 के अंदर इंदिरा गांधी ने जो 20 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था ना, उसमें से अब ये 11 बैंक ही बचे हैं, ठीक है। तो कभी आपसे पूछ ले कि भारत में वर्तमान में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक कितने हैं, तो आपका आंसर होगा 12। और अगर आपसे पूछे कि वर्तमान में भारत में राष्ट्रीयकृत बैंक कितने हैं, तो आपका आंसर होगा 11, इसमें एसबीआई शामिल नहीं होगा। फिर देखिए वर्तमान में एसबीआई सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है और पीएनबी जो है इसके जस्ट बाद आता है, ये दूसरा सबसे बड़ा बैंक है। तो दोस्तों ये थे भारत के बैंक इस प्रकार से। अब देखो यहाँ से अपन नया एक टॉपिक शुरू हो जाता है बैंकों का वर्गीकरण। ये थोड़ा लंबा चलेगा, इस वजह से मैं इसको दो पार्ट में बनाऊंगा। तो पहला पार्ट हमारा यही होता है कि भारत में ये बैंकिंग का विकास कैसे हुआ, ठीक है। ये जो लास्ट के अपन ने जो मर्जर्स पढ़े ना, मर्जर, इनको आप ज़रूर याद रखना, इस पे से पक्के सवाल बनेंगे, अच्छे सवाल बन जाएंगे इस पे से, ठीक है। तो इसमें से अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आई हो तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करो। इसके जस्ट नेक्स्ट लेक्चर में मैं यहीं से शुरू करूंगा और हम बैंकों के वर्गीकरण की बात करेंगे। तक के लिए थैंक यू, जुड़े हुए रहिए चैनल से।